जैसे मैंने बताया आपको, now I hope you fully understand कि big data is about managing different types of data, जिसके अंदर डाटा बहुत ज़्यादा होता है हमारे पास। अब नॉर्मली ये था कि अगर हम देखें कि हमारे पास एक डेटाबेस होता था या एक डेटा वेयर हाउस होता था जिसके अंदर हम बहुत सारा डाटा एक वक्त पे रख सकते थे, लेकिन वो जो डाटा था that was all in SQL, एक टेबुलर फॉर्मेट में होता था, वो रिलेशनल था, that is fine, लेकिन वो एक ही तरह का डाटा होता था जो कि काफ़ी हद तक प्रोसेस होने के बाद हमारे पास आता था और हम उसको अपने डेटाबेस में रखते थे या डेटा वेयर हाउस के अंदर उसको रखते थे। तो अब हम जिस चीज़ को डिस्कस करेंगे that is called data lake. और इसको डेटा लेक इसलिए कहा जाता है कि इसके अंदर, कहने को आप इसका नाम डेटा सी भी रख सकते थे, बहरहाल जिसने भी रखा है उन्होंने डेटा लेक इस पॉइंट ऑफ व्यू से रखा है कि इसके अंदर हर तरह का डेटा आप उसके अंदर रख सकते हैं, बेशक वो अपनी रॉ फॉर्म में हो। कि हमने कुछ कॉन्सेप्ट मैंने आपसे जो डिस्कस किया, ई टी एल एक्सट्रैक्ट आप करते हैं, उसको ट्रांसफॉर्म करके फिर लोड करते हैं डेटाबेस के अंदर या डेटा वेयरहाउस के अंदर। एक चीज़ होती है ई एल टी, कि आप एक्सट्रैक्ट करके लोड कर लेते हैं फिर ट्रांसफॉर्मेशन बाद में करते हैं। तो डेटा लेक में बेसिकली आप अपना रॉ डाटा भी रख लेते हैं एज it is, जैसे सोर्स से आया आपने वैसे ही रख लिया। अगर आप चाहें आपने उसको प्रोसेस करके रख लिया, आपने आप चाहें आपने उसको डाटा मार्ट बना के रख लिए, क्यूब बना के रख लिए, टू मेक श्योर के आपकी जो बिजनेस रिक्वायरमेंट्स हैं, ऑब्जेक्टिव इसका यही है डेटा लेक का भी कि आपकी जो बिजनेस रिक्वायरमेंट्स उनको आप as quickly as possible in a more effective and efficient way उनको आप हैंडल कर सकें। अच्छा, अब इसके अंदर जैसे अभी मैं आपको बता रहा था कि ये हमने देखा कि जी हमारे पास structured data, semi structured, unstructured, ठीक है। अब इसको रॉ फॉर्म में रखने की क्या ज़रूरत है? रॉ फॉर्म में रखने की ज़रूरत ये है कि क्योंकि data is coming at a very high speed, मेरे पास आई I mean mean, मेरे सिस्टम के पास इतना टाइम नहीं है, even I have the most powerful computer in the world, कि मैं उसको फौरी तौर पे जो है वो प्रोसेस कर सकूं, या मेरे बिजनेस की रिक्वायरमेंट नहीं है। क्योंकि देखिए this there is expense associated with every, अगर आप कोई भी कैपेसिटी अपने पूरे इकोसिस्टम में इंट्रोड्यूस करवाते हैं, ऐड करते हैं, तो उसकी कॉस्ट की जो रिपरकशन है वो होती है। And you have to make sure कि आपका सिस्टम, अगेन ये आपकी एज ए डेटा साइंटिस्ट तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, but someone in the organization has to take care of it. तो डेटा लेक आपको इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी हेल्प करता है। फिर एक, एक इसमें और बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्टर है, वो ये है कि ये जो आपके जितने बड़े बड़े नाम मैं आपके सामने ले रहा हूँ, ओरेकल, IBM, Microsoft, इनके जो डेटाबेसेस होते हैं इनकी लाइसेंसिंग होती है और उसकी एक कॉस्ट होती है, राइट। अगर आप डाटा को, और आप ये हमने बार बार डिस्कस किया है कि ये जो ओपन सोर्स है ये आपके बिग डाटा का मोस्टली देर ओपन सोर्स, और ओपन सोर्स का मतलब ही ये होता है कि उसकी कोई लाइसेंसिंग फ़ीस नहीं है।
राइट। तो अब आपके पास again you take an example, health care की ले लें, फार्मास्यूटिकल की ले लें, उनके पास trillions and trillions of bytes of data जो है ना आ रहा है। अब अगर उसको वो रखते हैं, इवन कि इनमें भी अगर हम देख रहे हैं जो प्रोप्राइटरी डेटाबेसेस हैं, तो माइक्रोसॉफ्ट इज़ मोस्ट इकोनॉमिकल या इन सब बाकियों में से दिस इज़ चीपर, लेकिन उसकी भी जब आपके पास टेराबाइट्स में डाटा होगा तो that will become more and more expensive. फिर दूसरा इसके अंदर एक ट्रेड ऑफ ये होता है कि वो ओरेकल या आईबीएम दे या एक और कंपनी है टेरा डाटा, वो आपको फोर्स करते हैं कि जी अगर आपने उनका सोल्यूशन लेना है, they are changing by the way, वो अपने ये जो ना इससे हट रहे हैं अपनी उनकी जो, क्योंकि they are losing their business. तो वो कहते थे कि हार्डवेयर भी हमारा हो, ऑपरेटिंग सिस्टम भी हमारा हो, डेटाबेस भी हमारा हो, फ्रंट एंड भी हमारा हो। उससे ये होता था कि these type of solutions they became white elephant for the companies. वो बेशक टेलीकॉम है, बैंकिंग है, हेल्थ केयर है, they have started realizing for last many many years कि इसका इतना फ़ायदा हमें नहीं है जितनी इसके ऊपर इन्वेस्टमेंट है। इसलिए फिर ओपन सोर्स चीज़ों के लिए और डेटा लेक के लिए इट वाज नेचुरल, क्योंकि वो उसने अपनी जगह आराम से बन गई कि मैं मेरे पास देखें जब मैं एज ए डेटा साइंटिस्ट काम कर रहा हूँ ना, तो मैंने बड़े थोड़े डाटा पे काम करना, मैंने कुछ सारे डाटा सेट पे काम नहीं करना। तो वो करते फिर ये कि जिस डाटा पे आपने एनालिसिस करना है वो भी आप यूजिंग एच बेस या हाइव यूज़ करते हुए आप उसको वो कर लेते हैं उस पर काम, and then to provide it to the business side of the people जिनको कुछ नहीं करना, सिर्फ ग्राफ देखने, चार्ट देखने, तो वो डाटा आप अपने डेटा लेक का जो आपका कंपोनेंट है एसक्यूएल का उस पर मूव करें and give them access to that. क्योंकि ये जो डेटा लेक के टूल्स हैं इसमें भी एवोल्यूशन आ रही है, एंड उसमें जो फ्रंट एंड है डेटा लेक का कुछ ओपन सोर्स ऑलरेडी आ चुकी है मार्केट में, Kilo is one of them. तो वो फिर इसको आप उसको यूज़ करके ट्रेनिंग दें अपने यूज़र्स को। बट ये जो ज़्यादा ये जो काम है ये डेटा साइंटिस्ट का, या ऐसे लोग जो इसको डेवलपमेंट को, प्रोग्रामिंग को या लो या technical side of the things उनको अंडरस्टैंड करते हैं। लेकिन बिजनेस यूज़र्स के लिए आज भी जो बेस्ट ऑप्शन है दैट इज़ योर जो आपका एसक्यूएल डाटा, तो वो वो उसको ज़्यादा प्रेफर करते हैं टेक्निकली भी, और इवन ईज़ ऑफ यूज़ भी है, ट्रेनिंग उसकी ईजी है, you don't have to have any IT background for those. कि अब ये जैसे मैं अभी आपसे बात कर रहा था कि इसमें डेटा लेक के अंदर आपका हर तरह का डाटा आप एक ही हार्डवेयर में ए, एक एक कंप्यूटर सिस्टम होता है ना, जैसे जिसके अंदर जो स्टोरेज, एक स्टोरेज है उसके अंदर आप ये सारी डिफरेंट वॉल्यूम्स उसके डिफरेंट कंपोनेंट्स बना के एक के अंदर आपने स्ट्रक्चर्ड डाटा रख लिया, एक के अंदर अनस्ट्रक्चर्ड रख लिया, एक के अंदर सेमी स्ट्रक्चर्ड रख लिया। सेमी स्ट्रक्चर्ड तो जैसे मैंने आपसे पहले जिक्र किया कि वो तो मोस्टली आपके डेवलपर यूज़ करते हैं या एज ए डेटा साइंटिस्ट आप यूज़ करेंगे, लेकिन जो अनस्ट्रक्चर्ड है that is totally useless for the audience जो कि बिजनेस के लोग हैं।
और इसलिए इन दोनों पे जो है वो प्रोसेसिंग आपने करनी है या आपके साथ जो और टीम मेंबर्स हैं उन्होंने करनी है। लेकिन स्ट्रक्चर्ड डाटा ऐसा है जो कि उसकी direct access through some visualization tool या विजुअलाइजेशन आप अपने यूज़र को दे सकते हैं। तो दैट इज़ हो ये जो इसका ओवरऑल कॉन्सेप्ट है डाटा लेक का, उसमें ये चीज़ें इस तरह से रोल प्ले करती हैं। It's very very interesting actually कि जो डाटा लेक का अगर आप प्रोसेस अंडरस्टैंड करना चाहें ना, जैसे मैंने आपको अब कोशिश तो मैंने यही की कि विद इन मिनिमम टाइम आपको जो मैक्सिमम जो चीज़ें हैं, जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो कम से कम आपके साथ मैं शेयर कर सकूं। कि आप अगेन देखें किसी एक बिज़नेस की अगर आप एग्जांपल लें तो वहाँ पे हमने हेल्थ केयर की देखा, रिटेल का देखा, ई कॉमर्स का देखा कि किस किस तरह से डाटा प्रोड्यूस हो रहा है। और अगर looking at a company like Walmart, ये दुनिया के ना they are one of the largest retailers. इसी तरह आइकिया स्टोर्स हैं, ये कई कई और हैं, दे आर उनके पूरी दुनिया में उनके स्टोर्स हैं। या जो उनके स्टोर्स हैं उनकी जो तादाद है सैकड़ों में नहीं हज़ारों में, you know इन लोगों की जो स्टोर्स हैं उनकी तादाद, और एक एक स्टोर के अंदर जो लाइन आइटम्स हैं may be in hundred and thousands of the line items. और आप ये इतना डाटा प्रोड्यूस करते हैं, इतना डाटा प्रोड्यूस करते हैं, और हर तरह का डाटा प्रोड्यूस हो रहा है। देखिए इनके अगर मैं प्लीज़ आप इसको वॉलमार्ट को एज ए केस स्टडी ज़रूर स्टडी करें और देखें कि ये कंपनी है क्या, करती क्या है दुनिया में। It will broaden your horizon और आपको समझ आएगी कि प्रैक्टिकली एक डाटा साइंटिस्ट जो है वो कितना वाइटल रोल प्ले कर सकता है इन अ प्रैक्टिकल वर्ल्ड और इन अ लिविंग इकोनॉमी। अच्छा, तो जब आप उसको देखेंगे तो आपको ये समझ आएगी कि उनके पास हर तरह का डाटा अवेलेबल है। जो डिफरेंट हमने शुरू में एक सेल्स की एग्जांपल भी देखी थी in one of the previous module कि अगर पूरे आप अपने सेल साइकिल को देखें तो उसके अंदर आपका जो फ़र्ज़ करें ईमेल भी यूज़ हो रही है, आपके जो सीआरएम भी यूज़ हो रहा है, आपका पॉइंट ऑफ सेल भी यूज़ हो रहा है, बैक एंड पे आपकी इन्वेंट्री भी यूज़ हो रही है, आपका अकाउंटिंग भी यूज़ हो रही है, आपका पेमेंट कार्ड यूज़ हो रहा है, आपका जो आ, जो डिलीवरी के चैनल है उसकी जो डिलीवरी का पूरा मैकेनिज़्म है उसके पीछे भी पूरा एक प्रोसेस है कि वो किसी वेयर हाउस में ऑर्डर जाएगा, वहाँ से कोई गाड़ी कोई बाइक उसको पिक करेगी, वो उसके पास उसको मोबाइल होगा या कोई स्मार्ट डिवाइस होगी जिस पे वो जाके डिलीवर करेंगे, उनसे पेमेंट लेंगे या मेक श्योर करेंगे and they get electronic signature on the same device. तो अगर आप इस पूरे प्रोसेस को देखें तो this is a very good example. एक पूरा सिस्टम आपको समझ आता है कि किस तरह से ये जो big data is you know being generated, किस तरह से ये डाटा डाटा लेक में स्टोर होगा।
और कौन कौन से लोग हैं जो विद इन अगेन अगर आप एग्जांपल देखो इतनी बड़ी कंपनीज में लाखों लोग एम्प्लॉय एम्प्लॉयज़ हैं तो वो हर एक की अपनी अपनी रिक्वायरमेंट है। और वहाँ पे जो सबसे मुश्किल काम होता है वो होता है स्ट्रेटजी के लोग, जो प्लानिंग के लोग हैं। Someone somewhere is sitting and planning. आप किसी स्टोर में जाते हैं, किसी वेबसाइट पे जाके जो प्रोडक्ट्स आपको नज़र आ रही हैं that is not at random, right. उसके पीछे बहुत सारे लोगों ने प्लानिंग की है, बहुत सारे लोगों ने काम किया है। डिज़ाइनर से लेके जिसने वो प्रोडक्ट डिज़ाइन की, प्रोडक्ट मैनेजर, आपके मार्केटिंग के लोग, सेल्स के लोग, you know, और फिर कोई फाइनेंस के लोग भी होंगे ऑब्वियसली, जब वो पैसे देंगे तभी आगे चीज़ें चलेंगी। तो अगर आप देखें तो वो everywhere, you know, there so many things. ये पूरा एक इकोसिस्टम जो है इसका, रिटेल का या ई कॉमर्स का, इसके। और जब हम एक लार्ज स्केल जो कंपनी है उसकी बात करें, आप अली बाबा की एग्जांपल देखें, आप ई बे की एग्जांपल देखें, आप ये I hope you are already familiar with these names, if not please make sure कि आप ये नोट करें और जाके इंटरनेट पे इनके बारे में सर्च करें। eBay, just type eBay in the Google और you will see what it is. Just type Alibaba in the Google and you see what it is. आप वालमार्ट को जाके स्टडी करें, आप आइकिया को स्टडी करें, और भी कुछ बहुत बड़े बड़े नाम हैं दुनिया में जिनको अगर आप स्टडी करेंगे तो यू विल अंडरस्टैंड कि हाउ बिग दे आर और उनका बिजनेस का साइज़ क्या है और किस तरह से उन्होंने how did they started. अभी जब हम क्लाउड की बात करें तो हमने अमेज़ोन की बात की, ये एक सिंपल ई कॉमर्स की कंपनी थी जो कि सीडीज़ और बुक्स बेचते थे। आज के दिन में they are one of the top cloud company, जो तीन मेजर कंपेटिटर्स हैं they are one of them. और उनका अगर आप जब सिस्टम स्टडी करेंगे तो यू विल अंडरस्टैंड कि they have cloud, they have data lake, उनके पास स्ट्रक्चर्ड भी डाटा है, अनस्ट्रक्चर्ड भी है, सेमी स्ट्रक्चर्ड भी है, उनकी डेवलपमेंट की टीम अलहदा है, उनके जो कॉन्ट्रैक्टर्स अलहदा है, उनकी प्लानिंग की टीम अलहदा है, you know so and so forth. तो इस तरह से it will help you to understand कि ये जो पूरा एक एक पूरी इकोनॉमी की आप एग्जांपल ले सकते हैं गवर्नमेंट लेवल पे या पब्लिक सेक्टर में, प्राइवेट सेक्टर में आप किसी ऑर्गेनाइजेशन की एग्जांपल ले सकते हैं, and you can develop your concept. ये जो बिग डाटा, डाटा लेक, ये चीज़ें हमने हदूप की बात की, जेसन की बात की, you know XML की बात की, ये सारी चीज़ें किस तरह से वहाँ पे एक बड़ी इन्वायरमेंट में फिट होती हैं and how you will align with one of those items yourself. Thank you.